गुरु रूपी प्यारे साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, sampuran hardev vani में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज इस शब्द द्वारा हमें समझाते हैं, विश्वास की ज्योति जगी हुई है जिस मन में, इसमें कुछ संदेह नहीं कि ज्ञान ठहरता उस मन में। कि इसमें कोई शक की गुंजाइश ही नहीं है कि उस मन में ज्ञान टिके ना, ज्ञान अवश्य टिकेगा, क्योंकि उस मन में विश्वास की ज्योति जगी हुई है। आओ साध संगत जी, इसी टॉपिक पर हम विचार करते हैं कि विश्वास, भक्ति में विश्वास का स्थान। साध संगत जी, ये विचार करते हुए दासी से बहुत सी गलतियां भी होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी क्षमा कर देना। और दासी सतगुरु निरंकार निरंकारी राजपिता जी साध संगत माँ का कोटिन कोटिन बार शुक्राना करती है, जिनकी अपार कृपा से हमारा यह जीवन का सफर बीत रहा है। आप जी का शुक्राना करते हुए दासी ये विश्वास भरे विचार आप जी के चरणों में रखने जा रही है, आप जी प्रमाण करें। साध संगत जी कहते हैं, हमारे मन में किसी के प्रति जब तक विश्वास जागता नहीं है तब तक हम उससे खुशी प्राप्त नहीं कर सकते, चाहे यह विश्वास सतगुरु के प्रति हो या डॉक्टर, वकील, ड्राइवर आदि के प्रति हो। इन सब प्रकार के रिलेशंस में जब तक विश्वास ना जुड़ा हो तब तक हमें आनंद प्राप्त नहीं हो सकता। जब हम किसी वाहन में ट्रैवल कर रहे होते हैं तो अगर हमारे मन में ड्राइवर की योग्यता के प्रति संदेह आ जाता है तो हम उस ट्रैवल का आनंद नहीं ले पाते। हमारे मन में ऐसे विचार आने शुरू हो जाते हैं कि यह ड्राइवर पता नहीं हमें मंजिल तक पहुंचा पाएगा या नहीं। इसी प्रकार हम जिस डॉक्टर से इलाज करवाते हैं, अगर हमें उस डॉक्टर के प्रति विश्वास ही नहीं है तो हम ठीक नहीं हो सकते। भले ही डॉक्टर कितना ही अच्छा हो, पढ़ा लिखा हो, लेकिन हमारे विश्वास ना होने के कारण हमारे मन में यही रहता है कि हम इस डॉक्टर से ठीक नहीं हो पाएंगे। इसी प्रकार हमारे मन में सतगुरु के प्रति भी विश्वास होना जरूरी है, क्योंकि हम जिस सतह के साथ अपना दुख सुख बांटते हैं या सुख के लिए अरदासें करते हैं तो उस सतह के प्रति हमारा विश्वास होना बहुत जरूरी है। अगर हमारे मन में सतगुरु के सतगुरु की सामर्थ्य के प्रति जरा भी विश्वास की भावना नहीं है तो हमारी अरदास पूरी नहीं हो सकती। हमारे मन में यह विश्वास होना चाहिए कि जिस परम सत्ता के सामने मैं अरदास कर रहा हूँ उसके पास मेरी अरदास को पूरी करने की शक्ति है। इस अवस्था में कोई वजह शेष नहीं बचती। हमारी अरदास पूरी ना हो ऐसा हो नहीं सकता। हमारे विश्वास ना होने के कारण अरदास को पूरा होने में रुकावट जरूर हो सकती है, क्योंकि हमारा विश्वास पूरा नहीं है। और अगर हमारा विश्वास पूरा है तो सतगुरु को जो हमारे लिए सुखदाई लगेगा वो यह हमारी अरदास को जरूर पूर्ण कर देगा। लेकिन अगर हम जिद करके अपनी बात मनवाएंगे तो क्या पता वो बात में हमारा भला है या नहीं। सतगुरु तो हमारी बात को पूरी कर देंगे, लेकिन अगर उसमें हमारा भला नहीं हुआ तो बाद में हमें पश्चाताप ही होगा। इसलिए हम सतगुरु के ऊपर पूर्ण विश्वास रखें कि सतगुरु सच्चे पातशाह जो भी आप जी करोगे हमारे लिए ठीक ही करोगे। कहते हैं कि जिस तरह एक बच्चा पेरेंट्स के आगे जिद करता है, जैसे बच्चे को कोल्ड कॉफ लगा है, खांसी जुकाम है, और वो जिद करता है कि मुझे तो आइसक्रीम खाई चाहिए, लेकिन पेरेंट्स कहते हैं अभी आप आइसक्रीम खाने के लायक नहीं हो, अभी आपकी तबीयत खराब है। लेकिन जब बच्चा बार बार जिद करता है तो पेरेंट्स को वो आइसक्रीम लेकर देनी पड़ती है, भले ही उस बच्चे का उस आइसक्रीम खाने से स्वास्थ्य खराब हो सकता है। इसी तरह सतगुरु को पता है कि हमारे लिए क्या सुखदाई है और क्या सुखदाई नहीं है, लेकिन जब हम इसके आगे जिद करते हैं तो यह हमारी वो अरदास पूर्ण कर देता है। हम कभी भी जिद ना करें, हम कुछ नहीं जानते कि हमारे साथ भविष्य में क्या होगा, इसलिए हम वर्तमान में ही जिएं और सतगुरु के आगे यही अरदास करें कि हे दातार सच्चे पातशाह, जो तुझे हमारे लिए ठीक लगता है सो ही करना, हम कुछ नहीं जानते आगे आने वाला समय हमारा किस तरह से निकलेगा ये आपको पता है, और जो भी सुखदाई हो उस रास्ते पर हमारे कदम बढ़ाते जाना। हम कभी भी किसी भी बात के लिए जिद ना करें, हमारा विश्वास पूर्ण होना चाहिए। कहते हैं कि दासी एक महात्मा के विचार पढ़ रही थी तो उस में वो महात्मा बता रहे थे, कहते हैं कि दास की जिंदगी में अनेकों घटनाएं घटी जिनसे यह मुझे एहसास हुआ कि विश्वास ही गुरसिख की जिंदगी में सबसे बड़ी पूंजी है, धन दौलत है, संपत्ति है। कुछ साल पहले की बात है, दास की तबीयत अचानक खराब हो गई और नज़दीकी हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ा। दो दिन हॉस्पिटल में रहने के बाद जब दास घर आया तो बहुत परेशान था, क्योंकि बीमारी का पूरी तरह से पता ही नहीं चल पाया था। शाम के समय दास बहुत परेशान हुआ तो मेरी पत्नी से मेरी परेशानी देखी नहीं गई और वह कहने लगी, चलो सत्संग भवन की ओर चलते हैं, इसी महात्मा से आशीर्वाद लेकर आते हैं। जैसे ही सत्संग भवन की ओर चले, सामने पूज्य भगत कोटूमल जी का घर नजर आया तो उनके घर जाकर बैठ गए। भगत जी दास की पत्नी को कहने लगे कि क्या बात है, आज आप बहुत परेशान नजर आ रहे हो। इस पर मेरी पत्नी कहने लगी कि अगर मेरे पति परेशान हैं तो मैं कैसे खुश रह सकती हूँ। यह कहकर उसने भगत जी से पूरी बात बताई तो भगत जी सहज ही कहने लगे कि जाओ रसोई में से बर्तन उठाकर ले आओ और चरणामृत बनाओ। उन्होंने कहा कि तुम्हारे पति बिल्कुल ठीक हैं, इन्हें कुछ भी रोग नहीं है। यह सुनकर दास ने श्रद्धापूर्वक चरणामृत बनाया और भगत जी के चरणों में नमस्कार की। इससे दास को यह विश्वास हो गया कि मैं बिल्कुल ठीक हो गया हूँ। जब दास चरणामृत बना रहा था तो मुझे भगत जी में सतगुरु का रूप नजर आ रहा था। मन में यह विश्वास हो रहा था कि दास जिस महात्मा को अपनी बात सुना रहा है, इनमें मेरे दुख को हरने की शक्ति है। अगले दिन दास का डॉक्टर से मिलने का समय फिक्स था। जब दास डॉक्टर के पास जा रहा था तो मन में विचार आ रहा था कि अब तो डॉक्टर के पास जाना फॉर्मेलिटी है। डॉक्टर ने पूरी तरह से मेरे स्वास्थ्य का निरीक्षण किया और कहने लगे कि आपको कोई बीमारी नहीं है, आप पूरी तरह से हेल्दी हैं। डॉक्टर की यह बात सुनकर दास की आंखें नम हो गई और मन में यह विश्वास हो गया कि जब आशीर्वाद देने वाला और लेने वाला दोनों ही पूर्ण विश्वास से सतगुरु को अपना सहारा मानते हैं तो यकीनन ही हमारे दुख दूर हो जाते हैं। विश्वास की कमी में हम आशीर्वाद को फॉर्मेलिटी बना लेते हैं। इसके विपरीत जब हमारा विश्वास पहाड़ों की तरह मजबूत होता है तो सुख और दुख हमें परेशान नहीं कर पाते।
हमारे मन में विश्वास का भाव इस तरह होना चाहिए कि सतगुरु हमेशा हमारे साथ हैं और यह कभी भी हमारा बुरा नहीं करते। इस आशय का भी एक प्रसंग प्रस्तुत है। एक दिन दास अपने घर की तीसरी मंजिल पर खड़ा हुआ था। दास का बेटा जोर जोर से रो रहा था। उसे चुप करवाने के लिए मैंने उसे डराने की कोशिश करते हुए कहा कि तुम चुप हो जाओ और नीचे की ओर हाथ करते हुए कहा कि मैं तुझे नीचे फेंक दूंगा। जब बच्चे को मैंने अपने हाथों से नीचे की तरफ किया तो बच्चा जोर जोर से हंसने लगा और हंसने लगा। हालांकि यह बात कहते ही यह बात कहते ही मेरा हृदय कांप उठा और अगले ही पल ध्यान आया कि बच्चे के ना डरने का कारण यह था कि उसे पूर्ण विश्वास था, यह मेरा पिता है, यह मुझे फेंकेगा नहीं। पिता तो जिंदगी देने वाला होता है। मन में एकदम ध्यान आया कि सतगुरु निरंकार के प्रति भी हमारा विश्वास ऐसे बच्चे की तरह दृढ़ मजबूत होना चाहिए। हमारे मन में दृढ़ हमारे मन में यह विश्वास होना चाहिए कि हम सतगुरु की गोदी में बैठे हैं। सतगुरु हमेशा हमें सुख ही देते हैं और हर हाल में हमारी रक्षा करते हैं। विश्वास की कमी में गुरु और गुरुसिख का रिश्ता जुड़ नहीं पाता। वास्तव में विश्वास ही गुरु और शिष्य के बीच एक महत्वपूर्ण कड़ी के रूप में काम करता है। जब सतगुरु हमें आशीर्वाद देता है तो वास्तव में हमारा विश्वास ही हमें खुशियां प्रदान करता है। अगर मन में विश्वास का भाव ही पैदा ना हुआ हो तो आशीर्वाद तो फिर फॉर्मेलिटी तक ही सीमित रह जाता है। इसलिए हमेशा दातार से अरदास करें कि हर हाल में हमारा विश्वास कायम रहे, ताकि हम सतगुरु के आशीर्वादों से अपनी झोलियां भरते रहें और हमेशा हमारा मन यही पुकारता रहे, भक्ति से भरा जीवन दातार हमें देना, मजबूत पहाड़ों सा विश्वास हमें देना। दृढ़ से दृढ़तर होता जाए विश्वास तुम्हारे चरणों में, हे देव समर्पित कर पाऊं हर श्वास तुम्हारे चरणों में। हाँ संगत जी, ये विश्वास भरे विचार जो दासी ने आप जी के चरणों में रखे हैं, दासी को भी आशीर्वाद देना कि दासी भी इन वचनों पर पूरी तरह से अमल करते हुए, कर्म रूप में धारण करते हुए आशीर्वाद लेती चली जाए और अंतिम श्वासों तक हम सतगुरु के चरणों में, हम सभी सतगुरु के चरणों में सेवा सिमरन सत्संग करते हुए अपनी तोड़ निभा पाए। साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.